रविवार का दिन है जिसमें गुरुजी Prdeep misra जी के दो उपाय आप सभी को घर में करने हैं। इसमें से प्रथम उपाय झाड़ू और नमक का विशेष है, जिसे करने से आपके परिवार में सुख समृद्धि आएगी, रोग दोष का नाश होगा, किसी का किया कराया इत्यादि है तो वह जो है धन रुका हुआ है तो उसके भी आगमन के राह खुलेंगी। आप सभी जानते होंगे रविवार का दिन सूर्य ग्रह से जाना जाता है। प्रत्यक्ष देवता के रूप में सूर्य नारायण भगवान हमारे आसपास हैं। ज्योतिष आकलन करूं तो इसमें माना जाता है कि नमक का दान करना और साथ ही इस दिन जो है आवश्यक रूप से कुछ ऐसी वस्तु दान करना जैसे कि गुड़ और लाल रंग की तांबा इत्यादि जो होता है वह सूर्य ग्रह की धातु मानी जाती है। आपने रविवार व्रत कथा में भी सुना होगा कि नमक का दान करें, नमक के उपाय करें और नमक जो है रविवार व्रत में नहीं खाया जाता। तो इस तरह के उपाय अगर सही समय सही विधि से सही स्थान पर कोई उपाय किया जाता है ना, वह तत्काल फलित होता है। तो आप सभी को रविवार के दिन बहुत सरलतम उपाय करना है, इसके लाभ आपको तत्काल प्राप्त होंगे। सूर्य नारायण भगवान का दिन है, हमेशा ही कहती हूँ जितना संभव हो आराधना करने का प्रयास करें, लाभ मिलेगा। सूर्य नारायण प्रत्यक्ष देवता के रूप में और ग्रहों के राजा के रूप में जाने जाते हैं, ज्योतिष में ऐसा वर्णन है। तो आप सभी को पहला उपाय करने के लिए आपके घर पर ग्रह कलेश रहता है ना, किसी तरह से लगता है कि कलेश इत्यादि बहुत है, पति पत्नी में नहीं बनती, बच्चों में जो है बहुत चिड़चिड़ाहट की स्थिति है, लगता है किसी का कुछ किया कराया है, ऊपरी बाधा है, घर में धन के आगमन के राह जो है रुक गए हैं, कुछ ऐसा है कि लगता है वास्तु दोष है, पितृ दोष है, तो भी सरल सम कार्य कर सकते हैं, लाभ आपको मिलेगा। आप सभी को लेना है झाड़ू। झाड़ू जो घर पर आप यूज़ करते हैं वही झाड़ू आपको लेनी है और थोड़ा सा लेना है नमक। गुरुजी कहते हैं उस झाड़ू के ऊपर से आप सभी को एंटी क्लॉक पांच बार जो है नमक का उतारा करना है। नमक अपने हाथ की मुट्ठी में लीजिए, झाड़ू के ऊपर से पांच बार उतारिए और किसी भी सुनसान स्थान पर, चौराहा हो या कहीं भी ऐसा स्थान, उस नमक को ले जाकर फेंक दीजिए। घर पर वास्तु दोष, पितृदोष खत्म होगा और किसी का किया कराया धन संबंधी परेशानी दूर होगी। आपसी जो कहीं ना कहीं विचार विमर्श मतभेद रहता है, पिता पुत्र में, पति पत्नी में, सास बहू में या कोई भी किसी में भी रहता है, उससे आपको लाभ मिलेगा। पहला उपाय है, करके देखिएगा, आप सभी को लाभ होगा। कुछ भी इसमें पैसा नहीं लगना है, घर पर ही यह चीज़ होती है, कुछ भी समय नहीं लगना है, बड़ी आसानी से आप कर लेंगे। अब बढ़ते हैं दूसरे उपाय की तरफ। दूसरे उपाय को जानने से पहले आप सभी मुझे पहली बार सुन रहे हैं मेरी आवाज़ तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में सभी व्यक्ति महादेव के जयकारे जरूर लगाइएगा, लाभ मिलेगा। दूसरा उपाय आपके व्यापार वृद्धि के है। घर में कलह कलेश टोटका किसी का लगता है, कुल मिलाकर लक्ष्मी आगमन और पितृदोष घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए है।
खास तौर पर यह धन आगमन, व्यापार वृद्धि, घर में बरकत के लिए और दुकान इत्यादि में, फैक्ट्री इत्यादि में बरकत के लिए रविवार के दिन करना है। आप सभी को लेने हैं कपूर के सात टुकड़े और फिटकरी के भी दो टुकड़े लेने हैं, एक लेना है नमक का टुकड़ा। नमक आप चुटकी वाले फॉर्म में भी ले सकते हैं, अगर खड़ा नमक मिलता है तो वह भी ले सकते हैं। दोबारा से दोबारा से कह रही हूँ, सात कपूर के टुकड़े लेने हैं, दो फिटकरी लेना है, एक लेना है नमक। कांच की प्याली में घर पर हो या फैक्ट्री पर किसी भी दिशा में रख दीजिए। कांच की प्याली नहीं है तो गिलास के अंदर डालकर छोड़ दीजिए। अब आप सभी ने छोड़ दिया, कम से कम पंद्रह दिन इसे ऐसे ही रखकर छोड़ देना है। मन में ऐसा आभास करना है कि इससे मेरे जीवन के सो जो कष्ट है, मेरे परिवार का किया कराया है, मेरे व्यापार को नज़र लग गई है, मेरे व्यापार में कहीं ना कहीं कोई दोष है, उन सभी के लिए यह कार्य कर सकते हैं। पंद्रह दिन रखने के बाद या तो बहते हुए पानी में या पीपल वृक्ष के नीचे इसे छोड़ देना है। सरल सा उपाय है, लाभ आपको मिलेगा। कोई भी चीज़ समझ में ना आए पूछिएगा, आपका अपना चैनल है। जय श्री राधे, हर हर महादेव।